गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैं अंशु कुमार गुप्ता आपके आपके चैनल Exam क्रांति में मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज हम लोग स्टैटिक्स जीके और करंट अफेयर का सेट नंबर 11 करेंगे, जिसमें महत्वपूर्ण एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण 25 क्वेश्चनों का भी डिस्कशन करेंगे। तो चलते किसी बिना किसी बकवासगिरी के अपने क्वेश्चन के सेशन का पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा दशक के आईसीसी ओडीआई टीम के कप्तान के रूप में किसे नामित किया गया है? आपको बताना, आईसी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद अर्थात आईसीसी क्या मुख्यालय कहाँ है? दुबई में। उन्होंने एक ओडीआई दशक के ओडीआई टीम के कप्तान के रूप में किन्ने नामित किया है? ए आपके पास ऑप्शन है A Virat Kohli, C Eoin Morgan, C M S Dhoni और या डी क्रिस गेल। इन चार नामों में से बताना है ओडी दशक के ओडीआई टीम का कप्तान कौन है। आपके पास 10 सेकेंड है, जल्दी से कमेंट करके बताइए इसका उत्तर क्या होगा। सही सही उत्तर क्या है इसका, जल्दी जल्दी बताइए सही उत्तर क्या होगा। तो इसका सही उत्तर है option C M S Dhoni. ICC ने एम एस धोनी को ओडीआई टीम दशक के ओडीआई टीम के कप्तान के रूप में नामित किया है। और इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य को देख लेते हैं। पूर्व प्रधान पूर्व भारतीय कप्तान और विकेट कीपर बल्लेबाज महेंद्र सिंह धोनी को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा दशक के ओडीआई टीम के कप्तान के रूप में नामित किया गया है। उन्हें आईसीसी टी ट्वेंटी टीम के टीम ऑफ the decade के कप्तान के रूप में भी नामित किया गया, अर्थात ओडीआई भी है प्लस टी ट्वेंटी दोनों के कप्तान के रूप में किसे नामित किया गया है? तो महेंद्र सिंह धोनी, भारत के विस्फोटक बल्लेबाज और पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है? आज के सेशन का दूसरा क्वेश्चन कह रहा है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से टाइगर रिजर्व ने भारत का पहला hot air balloon wild life safari शुरू की है। निम्नलिखित में से बता कौन सा नेशनल पार्क है जिन्होंने टाइगर रिजर्व ने भारत का पहला hot air balloon wild life safari की शुरुआत की है? आपके पास ऑप्शन है ए बादम बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व जो मध्य प्रदेश में स्थित है, या बी बक्सा टाइगर रिजर्व जो पश्चिम बंगाल में स्थित है, या सी बांदीपुर टाइगर रिजर्व कर्नाटक, या डी रणथंभौर टाइगर रिजर्व राजस्थान। इसमें से दो क्वेश्चनों को आप आंसर दे सकते हैं, याद कर सकते हैं। अर्थात इसमें बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व कहाँ है? मध्य प्रदेश में। बक्सा कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। बांदीपुर कहाँ है? तो कर्नाटक में। रणथंभौर कहाँ है? तो रिजर्व राजस्थान में। लेकिन आपको बताना है, करंट से संबंधित क्वेश्चन है, भारत का पहला टाइगर रिजर्व पार्क कौन सा है जहां पर hot air balloon wild life safari की शुरुआत की गई है? जल्दी से इन ऑप्शनों में से बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। आपके पास 10 सेकेंड है और कमेंट करके हमके बता हम हम, हम लोगों को बता सकते हैं इसका सही उत्तर क्या होगा। जल्दी से कमेंट कीजिए और इसका सही उत्तर बताइए क्या होगा सही उत्तर इसका।
तो इसका सही उत्तर होगा option A Bandhavgarh tiger reserve reserve जो मध्य प्रदेश में स्थित है, वहां देश का पहला hot air balloon wild life sanctuary अर्थात वाइल्ड लाइफ सफारी की शुरुआत की गई है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने, निम्नलिखित में से किस राज्य ने किसानों के लिए फ्रूट्स नाम के ई गवर्नेंस पोर्टल की लॉन्च की है? आपको बताना है इन चार ऑप्शनों में पंजाब, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक, इन चार राज्यों में कौन सा ऐसा राज्य है जिन्होंने फ्रूट्स नामक ई गवर्नमेंट पोर्टल की शुरुआत की है? किसने की है? तो आपको ऑप्शन बताना है कि ई, ई गवर्नेंस पोर्टल लॉन्च किया गया है जिसका नाम फ्रूट है। कौन से राज्य है ऐसा? तो आपके पास ऑप्शन है पंजाब, उत्तर प्रदेश, सी आंध्र प्रदेश या डी कर्नाटक। इन चार राज्यों में बताना है किसने फ्रूट नाम का ई गवर्नेंस पोर्टल लॉन्च किया है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी कर्नाटक राज्य ऐसा है जिन्हें फ्रूट्स नाम से ई गवर्नेंस पोर्टल लॉन्च किया गया है। इससे संबंधित कुछ फैक्ट्स को देख लेते हैं। फैक्ट्स क्या कहता है हमारा, कर्नाटक सरकार ने, कर्नाटक सरकार ने राज्य के किसानों के लाभ के लिए पंजीकरण और एकीकृत लाभार्थी सूचना प्रणाली अर्थात फ्रूट्स का क्या फुल फॉर्म है, farmer registration and unified beneficiary information system अर्थात फ्रूट्स नाम से ई गवर्नेंस पोर्टल लॉन्च किया गया। कौन सा राज्य ने? तो कर्नाटक सरकार ने किया है। बढ़ते हैं फ्रूट्स का यह पूरा फुल फॉर्म है, यहाँ से यहाँ तक आप देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं आज के सेशन के चौथे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, देखते हैं। निम्नलिखित में से किस आर्द्र भूमि स्थल को, निम्नलिखित में से किस आर्द्र भूमि स्थल को हाल ही में बयालीसवें रामसर आर्द्र भूमि स्थल की सूचना में शामिल सूची सॉरी सूची, सूची में शामिल किया गया है? आपको बना भारत में अभी तक कितने रामसर साइट हैं? तो ट्वेंटी फोर्टी टू है। कितने हैं? फोर्टी टू है। तो हाल ही में कौन सा फोर्टी टू रामसर साइट है? रामसर साइट है। तो एक है लोनार झील, बी है रसाई नावर झील, या सी है तरसोकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, या डी झील मोमोरी। कौन सा ऐसा है जो ट्वेंटी फोर्टी टू रामसर साइट है? आपको बताना ए लोनार झील, बी सरसाई नावर झील, या सी तत्सोकार वेल्ट कॉम्प्लेक्स, या डी झील मोमोरी। इन बहुत इजी क्वेश्चन है, हाल ही में आया हुआ है, न्यूज़पेपर में छपा हुआ था ब्रेकिंग न्यूज़ के रूप में। आपको बताना है ट्वेंटी फोर्टी टू टूवा रामसर साइट कौन सा है? इसका सही करेक्ट आंसर बताइएगा जल्दी जल्दी कमेंट करके दस सेकंड के अंदर कौन सा इसका सही उत्तर है। इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है option C Tso Kar wetland complex, जो भारत का 42वां रामसर साइट है। इससे संबंधित कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। फैक्ट्स क्या कहता है? भारत ने देश के बयालीसवें रामसर स्थल के रूप में लद्दाख के चांगथांग, कहाँ? लद्दाख यूटी के चांगथांग क्षेत्र में स्थित त्सोकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स को शामिल किया है। अर्थात भारत का अभी तक अभी तक बयालीसवां रामसर साइट है। बयालीसवें रामसर साइट कहाँ स्थित है? तो लद्दाख यूटी लद्दाख के चांगथांग क्षेत्र में स्थित है, जिसका नाम त्सोकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स है। बढ़ते हैं अपने सेशन की ओर आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है? पांचवा क्वेश्चन क्या कर रहा है? ये भी करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चन है। भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी, भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थापित होनी है? मतलब अभी तक स्थापित नहीं है, लेकिन स्थापित होगी। कौन सा भारत का पहला लिथियम रिफाइनरी निम्नलिखित में से कौन से राज्य में स्थापित की जानी है? ऑप्शन है आपके पास गुजरात, बी राजस्थान, सी महाराष्ट्र या डी उड़ीसा। इन चार राज्यों में से बताना है कि भारत के कौन से राज्य में भारत का पहला लिथियम रिफाइनरी स्थापित की जानी है, कौन से राज्य में। आपके पास दस सेकेंड है, कमेंट करके बताइए कि इसका सही उत्तर क्या होगा। गुजरात होगा या राजस्थान होगा या महाराष्ट्र होगा या ओडिशा होगा। क्या है इसका सही उत्तर? इसका सही उत्तर है आपका ऑप्शन ए गुजरात। भारत का पहला लिथियम रिफाइनरी कहाँ खोना जाना है? गुजरात में है। इससे संबंधित कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं हम। फैक्ट्स क्या कहता है? भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी जल्द ही गुजरात में स्थापित होनी है। यह कौन करेगा स्थापित? यह भारत की सबसे बड़ी बिजली व्यापार और अक्षय ऊर्जा कंपनी मणिकर पावर करेगी। कौन सा? मणिकर पावर लिमिटेड से लगभग एक हजार करोड़ के रुपए में निवेश के साथ स्थापित करने दिया जाएगा। कहाँ? तो भारत के पहला लिथियम रिफाइनरी कहाँ होगा? तो गुजरात में होगा। कौन कंपनी कर रहा है? कौन सा कंपनी कर रहा है? मणिकर पावर लिमिटेड, जो एक हजार करोड़ रुपया लगा रहा है, निवेश कर रहा है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का छठा क्वेश्चन। छठा क्वेश्चन क्या करता है? ये पॉलिटिकल साइंस से है। बोल रहा है भारत के राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में विवादों का समाधान कौन कर सकता है? अर्थात बताना है कि जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव में कुछ विवाद आ जाते हैं तो उसका निवारण कौन करेगा? ए भारत का अधिवक्ता, बी संसद या डी सर्वोच्च न्यायालय या इनमें से कोई नहीं। आपका बताना है कौन निर्णय करेगा, या भारत का अधिवक्ता कर सकता है या बी सांसद कर सकता है, या डी सर्वोच्च न्यायालय कर सकता है, या इन जो वर्णित है तीन इनमें से कोई नहीं कर सकता। जल्दी से बताइए कमेंट करके इसका सही उत्तर क्या होगा। बहुत इजी क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए कि राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों का समाधान कौन करता है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन सी, सर्वोच्च न्यायालय, जो राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों को हल करता है। आइए इससे संबंधित कुछ फैक्ट्स को देख लेते हैं। फैक्ट्स क्या कहता है? संविधान के अनुच्छेद इकहत्तर एक के अनुसार के अंतर्गत राष्ट्रपति अर्थात प्रेसिडेंट या उपराष्ट्रपति या वाइस प्रेसिडेंट के निर्वाचन इलेक्शन में के संबंधित सभी शंकाओं और विवादों का समाधान भारत के उच्चतम न्यायालय अर्थात सुप्रीम कोर्ट जो दिल्ली में स्थित करेगा और यह उसका निर्णय ही अंतिम निर्णय होगा। अर्थात कभी भी चुनाव राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव में कुछ भी शंका या विवाद आता है तो उसका कौन निर्णय करता है? उच्चतम न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट, भारत का सुप्रीम कोर्ट, उसका ही निर्णय अंतिम होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है हमारा? क्वेश्चन नंबर सातवां क्या कर रहा है? भारत का राष्ट्रीय किसका एक अभिन्न अंग है? संसद का, लोकसभा का, राज्यसभा का, मंत्रिपरिषद का? बहुत इजी क्वेश्चन, बहुत ही इजी क्वेश्चन। जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए कि भारत का राष्ट्रपति किसका एक अभिन्न अंग है? भारत का संसद का या लोकसभा का या राज्यसभा का या मंत्रिपरिषद का? आपको बताना है कि भारत का राष्ट्रपति किसका अभिन्न अंग है। जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए इसका उत्तर क्या होगा, क्या होना है इसका उत्तर। जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। भारत का राष्ट्रपति किसका एक अभिन्न अंग है? तो इस, किसका अभिन्न अंग है? संसद का अभिन्न अंग है। अर्थात हम बोल सकते हैं संसद का निर्माण तीन फार्मूलों से मिलकर बने। एक फार्मूला है जिसका नाम है भारत का राष्ट्रपति जोड़ लोकसभा जोड़ राज्य सभा। अर्थात संसद, भारत का संसद किससे मिलकर बना है? तो संसद बराबर हो गया राष्ट्रपति जोड़ लोकसभा जोड़ राज्यसभा। इससे संबंधित कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं हम। फैक्ट्स क्या कहता है? तो भारत का राष्ट्रपति का एक अभिन्न हिस्सा है। किसका अभिन्न हिस्सा है? तो संसद का एक अभिन्न हिस्सा है। और आर्टिकल नंबर 79 के अनुसार संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलकर बनेगी। अर्थात इसमें आर्टिकल नंबर 79 में बता दिया गया है कि भारत का एक संघ संसद होगा जो राष्ट्रपति और दो सदनों से मिलकर, दो सदनों में से हो गया, एक राज्यसभा और एक लोकसभा। राज्यसभा को उच्च सदन और लोकसभा को निम्न सदन कहते हैं। राज्यसभा जो कभी भंग नहीं होता है और लोकसभा जो प्रत्येक पाँच वर्ष में भंग किया जाता है, लेकिन राज्यसभा के सदस्य हर दो साल के बाद रिटायर होते हैं। आगे बढ़ते हैं निम्न क्वेश्चन, आज के सेशन का आठवां क्वेश्चन क्या बोलते हैं? भारत में राज पंचायती राज व्यवस्था, भारत में पंचायती राज व्यवस्था लागू करने वाला प्रथम राज्य कौन था? अर्थात आपको बताना है भारत में जब पंचायती राज व्यवस्था शुरू हुआ तो किस राज्य में पहली बार शुरू हुआ? प्रथम राज्य कौन सा था? A Haryana, B Gujarat, C Rajasthan या डी आंध्र प्रदेश। इन चार ऑप्शनों में से बताना है कि कहाँ पर पंचायती राज व्यवस्था का भारत में पहली बार शुरुआत हुआ। कमेंट करके बताइए कौन सा ऑप्शन सही है। A Haryana, B Gujarat, C Rajasthan या डी आंध्र प्रदेश। जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सा उत्तर सही है। सही बता रहे हैं, जो सही सोच रहे हैं जल्दी जल्दी बताइए। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन सी राजस्थान में। भारत में जब पंचायती राज व्यवस्था लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो वो था राजस्थान। इस संबंधित उस फैक्ट्स को देख लेते हैं। तो फैक्ट्स क्या बोलता है? राजस्थान पंचायती राज प्रणाली को लागू करने वाला प्रथम राज्य था जिसका शुरुआत 2 अक्टूबर महात्मा गांधी के जन्मदिवस पर 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को जवाहरलाल नेहरू महोदय ने नागौर जिले में पंचायती राज की व्यवस्था कहाँ पर? तो नागौर जिले में, राजस्थान के नागौर जिले में कौन किया था? जवाहरलाल नेहरू ने। कब किया था? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को किया था, पंचायती राज आरंभ किया था। इसके पश्चात दूसरा राज्य कौन सा था? तो इसके बाद दूसरा राज्य कौन सा था? आंध्र प्रदेश था, जो उसी वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में ईस्वी में किया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का नौवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक संशोधन अर्थात कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बताना है जो नई दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र की दर्जा बनाती है। अर्थात आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा संवैधानिक संशोधन है जो दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बन गया। कौन सा ऐसा संवैधानिक संशोधन है जिसके माध्यम से दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा दिया गया है? इकसठवां संविधान संशोधन, उनहत्तरवां संविधान संशोधन, सी इकहत्तरवां संविधान संशोधन या उनासीवां संविधान संशोधन। इनमें आपको बताना है कौन सा उत्तर सही है और कौन सा उत्तर, कौन सा ऑप्शन सही है जो आपको दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाने संवैधानिक संशोधन बताता है। कितना नंबर हुआ? तो सही उत्तर क्या होगा?
दस सेकंड के अंदर बताइए दस सही उत्तर क्या होगा। इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन बी, उनहत्तरवां संविधान संशोधन। कौन सा? तो उनहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया। बढ़ते हैं नेक्स्ट, इससे संबंधित कुछ फैक्ट्स देख ले लेते हैं। फैक्ट्स क्या कहता है? संविधान उनहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे ने दिल्ली को दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा प्रदान किया। आशा है समझ में आ रही होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दस क्या कर रहा है? भारत का राष्ट्रपति आपातकालीन शक्ति रखता है। भारत में, भारत का राष्ट्रपति कितने प्रकार के आपातकालीन शक्ति रखता है? आपका ऑप्शन है ए चार प्रकार का, बी दो प्रकार का, सी पांच प्रकार का या डी तीन प्रकार का। आपको बताना है कि भारत के राष्ट्रपति के पास आपातकालीन शक्ति कितने प्रकार के हैं। एक चार प्रकार का, बी दो प्रकार का, सी पांच प्रकार का या डी तीन प्रकार का। सही उत्तर क्या होगा? जल्दी दस कमेंट, दस सेकंड कमेंट कीजिए, क्या होगा सही उत्तर इसका? जल्दी से बताइए सही उत्तर क्या होगा इसका। सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है आपका ऑप्शन सी तीन प्रकार के। भारत के राष्ट्रपति के पास तीन प्रकार का आपातकालीन शक्ति है। कौन कौन सा आपातकालीन शक्ति है? तो अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ। तीन सौ बावन को राष्ट्रीय आपात कहते हैं, तीन सौ छप्पन को राष्ट्र, राष्ट्रपति शासन या राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल होने पर, और अनुच्छेद तीन सौ साठ में वित्तीय आपात का उपबंध अभी तक तीन सौ साठ भारत में इस्तेमाल नहीं किया गया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का ग्यारहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम निर्वाचित यूरोपियन अध्यक्ष कौन था? आपको बताना है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष कौन था? Option A A O Humes, B George Yule, C Alfred Webb या सी एनी बेसेंट। इनमें से बताना है प्रथम यूरोपियन अध्यक्ष कौन था। प्रथम A O Humes, B George Yule, C Alfred Webb या डी एनी बेसेंट। पहला बताना है, पहला यूरोपियन पहला बताना है प्रथम। ए यू हुम्स तो कांग्रेस का पहला महासचिव था, तो ये हो नहीं, संस्थापक और महासचिव था। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी जॉर्ज यूले। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अर्थात आईएनसी का पहला यूरोपियन अध्यक्ष था। इससे संबंधित कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम निर्वाचित यूरोपियन अध्यक्ष कौन था? तो जॉर्ज यूले थे। कौन थे? तो जॉर्ज यूले थे, जॉर्ज यूले थे। तो इसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चतुर्थ अर्थात चौथा अधिवेशन में जो अस्सी, अट्ठासी में हुआ था उसकी अध्यक्षता की थी। कब की थी? चतुर्थ में, चौथा में।
और कब, कब, कब हुआ था? 1888 में हुआ था। किस, इसका नाम क्या था? जॉर्ज यूले प्रथम यूरोपियन अध्यक्ष थे। किसके? तो कांग्रेस के, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का बारहवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है? बारहवां क्वेश्चन बोलता है poverty and the and the un British rule in India, इस पुस्तक का नाम है। इस पुस्तक के लेखक को आपको बताना है, लेखक कौन सा है? ए दादा भाई नेहरू बी गोपाल कृष्ण गोखले, या सी राम रमेश चंद्र दत्त, या डी अमर्त्य कुमार सेन। इन चार ऑप्शन में से बताना है कि poverty and the un British rule in India के लेखक कौन है। चलिए इसे कमेंट करके बताइए कौन सा उत्तर सही होगा इसका। 10 सेकंड के अंदर बताइए, जल्दी जल्दी fast. Poverty and the un British rule in India नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन सी दादा भाई नेहरू ने poverty and the un British rule in India नामक पुस्तक लिखी। इससे संबंधित कुछ फैक्ट्स को हम देख लेते हैं इस पुस्तक में है क्या। तो दादा भाई नेहरू जिसका जीवन काल 1885 से लेकर 1917 तक रहा, ने अठारह सौ छप्पन ईस्वी पच्चीस से, सॉरी, अठारह सौ पच्चीस से लेकर 1917 तक रहा, जिन्होंने अठारह सौ छप्पन पैंसठ, अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में डब्ल्यू सी बनर्जी के साथ, किसके साथ? तो डब्ल्यू सी बनर्जी के साथ मिलकर लंदन में इंडिया सोसाइटी का गठन किया। याद रखिए, इंडिया लंदन में किसने किया था? तो इंडिया सोसाइटी का गठन डब्ल्यू सी बनर्जी, दादा भाई नेहरू जी ने डब्ल्यू सी की बनर्जी के साथ मिलकर, जिसका कार्य भारत के दुख दर्दों को प्रचार करना था। इंडिया सोसाइटी का गठन क्यों किया गया? तो भारत के दुख दर्दों का प्रचार करना था। तो अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में वो लिबरल पार्टी के टिकट पर ब्रिटिश पर ब्रिटिश टिकट पर British House of the Commons के लिए चुने जाने वाले वो प्रथम भारतीय थे। याद रखिए, प्रथम भारतीय थे। दादा भाई नेहरू ने पुस्तक poverty and un British rule in India में स्पष्ट रूप से विशिष्ट शासन का, ब्रिटिश शासन के दौरान भारत की आर्थिक दुर्व्यवस्था पर प्रकाश डाला तथा धन के बहिर्गमन अथवा धन के निकास के सिद्धांत का सर्वप्रथम प्रतिपादित किया। याद रखिए, धन के निकास का सबसे पहले कौन प्रतिपादित किया? तो दादा भाई नेहरू ने, जो लंदन में डब्ल्यू सी बनर्जी के साथ मिलकर इंडिया सोसाइटी की रचना गठन किया अठारह सौ पैंसठ में। बाद में अठारह सौ बिरानवे में लिबरल पार्टी के, के टिकट पर वो British House of the Commons के लिए चुने जाने वाले प्रथम भारतीय थे। बाद में इन्होंने अनबिट पुस्तक poverty and un British rule in India नामक पुस्तक लिखी, जिसमें भारत के अर्थव्यवस्था का किस प्रकार ब्रिटिश, ब्रिटिश लोगों ने बुरा प्रभाव डाला, किस तरह तह, क्या बोलते खराब कर डाला भारतीय व्यवस्था को, उसका वर्णन किया गया है। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का तेरहवां क्वेश्चन कर रहा है, गदर पार्टी का, का पत्र गदर, गदर पार्टी का पत्र गदर एक था मासिक पत्रिका है या पाक्षिक पत्रिका। पाक्षिक कहने का मतलब चौदह दिनों के अंतराल में निकलने वाला, या एक साप्ताहिक या दैनिक। आपको बताना है गदर पत्रिका, गदर पार्टी का एक पत्रिका गदर कौन सा ऑप्शन सही होगा? एक मासिक पत्रिका है या बी एक पाक्षिक पत्रिका है या सी एक साप्ताहिक पत्रिका है या डी एक दैनिक पत्रिका है। इन चार ऑप्शन में से आपको बताना है गदर पट, गदर कौन सी पत्रिका, एक मासिक पत्र या एक पाक्षिक, एक या एक साप्ताहिक या एक दैनिक। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा एक, यह है एक साप्ताहिक, अर्थात सात दिनों के अंतराल पर निकलने वाली पत्रिका है गदर। इससे संबंधित कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। फैक्ट्स क्या कहता है, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है। भारत को ब्रिटिश राज से मुक्त कराने के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में लाला हरदयाल, याद रखिए लाला हरदयाल कहाँ पर? तो संयुक्त राज्य यूएसए में और कनाडा में लाला हरदयाल, सोहन सिंह भकना और करतार सिंह सराभा आदि ने मिलकर गदर आंदोलन की स्थापना की। इस पार्टी का मुख्य पत्र गदर एक साप्ताहिक पत्र था, जिसके प्रथम संस्करण का प्रकाशन 1 नवंबर 1913 ईस्वी को सैन फ्रांसिस्को से किया गया। सैन फ्रांसिस्को से किया गया। कहाँ है सैन फ्रांसिस्को? यूएसए में है। गदर पार्टी का स्थापना कहाँ हुआ है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में। कौन किया था? तो लाला हरदयाल, सोहन सिंह भकना और करतार सिंह है। ये लाला हरदयाल सबसे इंपॉर्टेंट व्यक्ति है गदर पार्टी के। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का चौदहवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि पानीपत के तीसरे युद्ध में, पानीपत के तीसरे युद्ध में निम्नलिखित में से किसने मराठाओं को हराया? आपको बताना है पानीपत का जब तीसरा युद्ध हुआ था वो मराठाओं और, और किनके बीच में हुआ था जिसमें मराठों की हार हुई। ऑप्शन है ए अफगानों ने, बी अंग्रेजों ने, सी मुगलों ने या डी रोहिलों ने। चार ऑप्शन में से बताना है मराठाओं को किसने हराया था। सबसे इजी क्वेश्चन है इतिहास के दृष्टिकोण से देखा जाए तो। जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। दस सेकंड के अंदर बताइए क्या होगा इसका उत्तर। इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर होगा ऑप्शन ए, अफगानों ने मराठाओं को पानीपत के तृतीय युद्ध में हराया था। फैक्ट्स बोल रहे हैं कि पानीपत का तीसरा युद्ध चौदह जनवरी उन्नीस सत्रह सौ इकसठ को हुआ था। कब हुआ था पानीपत का तीसरा युद्ध? चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को मराठाओं तथा अहमद शाह अब्दाली अफगानों के बीच हुआ था, जिसमें मराठा सेना का नेतृत्व कौन किया था? सदाशिव राव भाऊ ने किया था। इस युद्ध में मराठा बुरी तरह पराजित हुए थे और इस युद्ध को अपने आंखों से देखने वाले इतिहासकार कौन थे? तो काशीराम पंडित जी थे। और उन्होंने शब्द में कहा, अपने शब्दों में बोला, पानीपत का तृतीय युद्ध मराठाओं के लिए प्रलयकारी सिद्ध हुआ। कि कौन था आंखों से देखने वाले इतिहासकार? तो काशीराम पंडित। मराठाओं और मराठा और किसके बीच हुआ था? मराठा और अफगानों के बीच हुआ था। आज के सेशन का पंद्रहवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि दिल्ली सल्तनत का राज्य कब समाप्त हुआ? आपको बताना है दिल्ली सल्तनत का राज्य कब हुआ, उसके बाद किसका? मुगलों का। तो आपको बताना है कौन सा काल में दिल्ली सल्तनत का राज्य समाप्त हो गया। तो बहुत इजी क्वेश्चन है। पानीपत का तृतीय प्रथम युद्ध में ही दिल्ली सल्तनत का राज्य समाप्त हो गया। तो इसका ऑप्शन है 1498 ईस्वी में या पंद्रह सौ छप्पन छब्बीस ईस्वी में या पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में या सोलह सौ ईस्वी में। इस सोलह सौ ईस्वी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई। इसमें कौन आया था? तो वास्को डी गामा आया था, पुर्तगाल का रहने वाला था। पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो 1526 ईस्वी में दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हुई और बाबर ने मुगलों का राजवंश स्थापित कहा है। तो फैक्ट बोल रहा है 1526 ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य पानी मतलब दिल्ली सल्तनत का अंतिम सुल्तान के मध्य पानीपत के प्रथम युद्ध प्रथम युद्ध प्रथम युद्ध ने दिल्ली सल्तनत का राज्यकाल समाप्त कर दिया तथा भारत में मुगल साम्राज्य की नींव डली। तो अंतिम सुल्तान कौन था? तो अंतिम सुल्तान था इब्राहिम लोदी, लोदी वंश का था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का सोलहवां क्वेश्चन क्या बोलता है? निम्नलिखित में से किसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की? बहुत इजी क्वेश्चन है, जो बिहार के भागलपुर में स्थित है विक्रमशिला विश्वविद्यालय। आपका ऑप्शन है ए धर्मपाल, बी गोपाल, सी देवपाल या डी देवराज। ये गोपाल वंश के संस-, ए, गोपाल पाल वंश के संस्थापक है। और विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया था? तो आपका ऑप्शन है ऑप्शन ए धर्मपाल महोदय ने विक्रमशिला की स्थापना की थी, जो बिहार के, जो बिहार के, जो बिहार के, बिहार राज्य के भागलपुर जिले में स्थित है। और ये धर्मपाल स्थापक पाल राजवंश के राजा धर्मपाल ने किया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो गोपाल था, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का सत्रहवां क्वेश्चन क्या बोलता है? भारत, भारत सरकार ने चौदह राष्ट्रों का राष्ट्रीयकरण किस ईस्वी में किया था? आपको बताना है कौन से वर्ष में भारत ने चौदह राष्ट्र, चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण नेशनलाइज कर दिया था। बताइए। ऑप्शन ए है जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में, बी अगस्त उन्नीस सौ इकहत्तर में, सी मार्च उन्नीस सौ इक्यासी में या डी जुलाई 1991 में। इन चार ऑप्शन बताना है कि नेशनलाइज किया, प्राइवेटाइजेशन नहीं, नेशनलाइजेशन। जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, बी अगस्त उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में, सी मार्च उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में, डी उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में। तो इसका सही उत्तर क्या होगा?
करेक्ट बोल रहे हैं, इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन ए, जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में भारत सरकार ने चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का अठारहवां क्वेश्चन क्या बोला है? राजा चल्लिया, राजा चल्लिया समिति किससे संबंधित है? आपको बताना राजा चल्लिया समिति जो है किसके लिए गठित की गई थी? कर सुधार से संबंधित या बैंकिंग सुधार से संबंधित या मौद्रिक नीति से संबंधित या राजकोषीय नीति के संबंधित? इन चार ऑप्शनों से बताना है कि राजा चल्य समिति का गठन क्यों किया गया था। दस सेकंड के अंदर बताइए क्या होगा इसका सही करेक्ट आंसर। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा राजा चल्य समिति का गठन कर सुधार संबंधित किया गया था। इससे संबंधित कुछ फैक्ट्स देख रहे हैं। फैक्ट्स क्या बोलता है? भारत सरकार ने भारतीय कर प्रणाली में व्यापक सुधार के लिए तो राजा जे चल्लिया समिति का गठन किया, जिसने अपना रिपोर्ट 1991 में, 1992 में और 1993 में प्रस्तुत की। इसमें प्रत्यक्ष कर एवं अप्रत्यक्ष कर प्रणाली में व्यापक सुधार के प्रस्तावना प्रस्ताव दिए गए थे। एक और कर सुधार संबंधित था जो 2002 ईस्वी में आया था, उसका नाम था विजय केलकर समिति। कौन था उसका? विजय केलकर समिति। आशा है आपको समझ में आ रही होगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का उन्नीसवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि वैट पहली बार कहाँ लागू हुआ? वैट पहली बार कहाँ लागू हुआ? याद किया, ऑप्शन दे रहा हूँ, जहाँ जीएसटी पहली बार आया था वहीं वैट आया था। A Germany, B Spain, C France, D रूस। इन चार स्थानों में से बताना है कि वैट सबसे पहले कहाँ आया था। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? A Germany, B Spain, C France या डी रूस। आपको पहले बताना जीएसटी पहले कहाँ आया था, वही वही कंट्री में पहले वैट आया था, वैल्यू एडेड टैक्स आया था। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन सी फ्रांस होगा। क्या होगा इसका सही आंसर? तो ऑप्शन सी फ्रांस। इससे संबंधित कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। वैट सबसे पहले 10 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को फ्रांस में लागू किया था। यह एक प्रकार का अप्रत्यक्ष कर है। क्या है? अप्रत्यक्ष कर है। और वैट वी ए टी का पूरा नाम वैल्यू एडेड टैक्स है और जिसे भारत में 1 अप्रैल 1905 को लागू किया था। भारत में कब किया गया था? तो 1 अप्रैल 1905 में लागू किया था। और उसके स्थान पर जीएसटी लागू किया कब? 1 जुलाई उन्नीस दो हज़ार सत्रह ईस्वी से लागू से लागू वस्तु एवं सेवा कर, जिसे जीएसटी ने वैट को प्रतिपादित किया। वैट के स्थान पर कौन सा लागू हुआ है? तो जीएसटी भारत में कब हुआ था? 1 अप्रैल 2017 को। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का बीसवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है? आज के सेशन का बीसवां क्वेश्चन है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह सबसे ऊंची चोटी सैंडल पीक किस स्थान पर था? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का जो यूटी है उसका सबसे ऊंचा कौन सा है पर्वत चोटी? तो सैंडल पीक है। कौन से स्थान पर स्थित है? ए ग्रेट निकोबार, बी मध्य अंडमान, या सी छोटा निकोबार, या उत्तर या डी उत्तर अंडमान। इन चार ऑप्शन में से बताना है कहाँ पर स्थित है सैंडल पीक। जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है और रिपीटेड क्वेश्चन है, आया हुआ एनटीपीसी में क्वेश्चन है। जल्दी जल्दी बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी उत्तर अंडमान में सैंडल पीक है, जो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का सबसे ऊंचा चोटी। इससे संबंधित कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। फैक्ट्स क्या कहता है कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो बंगाल की खाड़ी में स्थित लगभग पाँच सौ बहत्तर द्वीप समूह है, जिसमें सैंडल पीक जिसकी ऊंचाई तीन सौ बत्तीस माउंट्स, तीन सौ बत्तीस मीटर है, माफ कीजिएगा तीन सौ बत्तीस मीटर है, अंडमान की सबसे ऊंची चोटी कहाँ? उत्तर अंडमान में। आज के सेशन का इक्कीसवां क्वेश्चन बोल रहा है, एडम पुल कहाँ से शुरू होता है? आपको बताना है एडम पुल कहाँ से शुरू होता है। ए धनुषकोडी या बी मंडपम या पंबन जो चेन्नई एक्सप्रेस में देखे, या रामेश्वरम। इन चार ऑप्शन में से बताना है कि एडम पुल कहाँ शुरू होता है। जल्दी से कमेंट कीजिए कहाँ शुरू होता है। इसका सही करेक्ट आंसर क्या है? ए धनुषकोडी में, धनुषकोडी से एडम पुल शुरू होता है। इससे संबंधित कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। एडम ब्रिज को राम सेतु ब्रिज के नाम से भी जाना जाता है। यह भारत के पंबन द्वीप के धनुषकोडी टिप से लेकर श्रीलंका के मन्नार द्वीप तक शोलों की श्रृंखला के रूप में फैला हुआ है। अर्थात ये मान लीजिए भारत और यही तो ऐसे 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 आयात हुआ है, समझ में, जिसे राम सेतु कहते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन आपके क्वेश्चन बाईसवां में निम्नलिखित में से कौन दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अर्थात दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी नाम बताना है। अन्ना अनाईमुडी या डोडा बेटा या अमरकंटक या महेंद्रगिरी। इन चार ऑप्शन में से बताना है कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। अनाईमुडी, डटा बे, डोडा बेटा, बेट्टा या अमरकंटक या महेंद्रगिरी। चार ऑप्शन में से सर करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए अनाईमुडी। क्या होगा? अनाईमुडी। इस संबंधित कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं हम। फैक्ट्स क्या पता है, यह अनाईमुडी कहाँ स्थित है? तो नीलगिरी पर्वत श्रृंखला, नीलगिरी पर्वत श्रृंखला में ही अन्नामलाई पर्वत श्रृंखला भी है। अनाईमुडी को अन्नामलाई कहते हैं। पर्वत श्रृंखला भी स्थित है जिसकी सबसे ऊंची चोटी अन्नामलाई अर्थात पर्वत श्रृंखला अन्नाई अन्नामलाई को नीलगिरी में ही स्थित है। अन्नामलाई पर्वत श्रृंखला की सब जिसकी सबसे ऊंची चोटी कौन है? अन्नामुडी है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? छह हजार दो सौ पंचानवे मीटर है। यह दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। कौन है? अनाईमुडी। आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस बोल रहा है, इसका उत्तर आपको कमेंट करके बताना है, मैं नहीं बताऊंगा, आपको कमेंट करके बताना है कि गारो, खांसी और जयंतिया मुख्यतः कहाँ पाई जाती है। गारो, खांसी और जयंतिया मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? तो आपके पास ऑप्शन है A Meghalaya, B Nagaland, C Manipur, D Uttar Pradesh. इन चारों ऑप्शन में से बताना है कि अन्ना, गारो, खांसी और जयंतिया कहाँ पाई जाती है। इसका कमेंट करके हमको उत्तर बताइए। तो आज होपफुली आप लोग आज का सेशन एंजॉय किए होंगे। कल मिलते हैं इसी समय सात से आठ नया सेट नंबर बारह को लेकर स्टैटिक जीके और करंट अफेयर का, और एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए आप पढ़ते रहिए। Thank you very much.